हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे bharwa mirch ki sabji और वो भी एकदम सिंपल मेथड से। इसमें हम ज़्यादा मसालों का यूज भी नहीं करेंगे और ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगेंगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। bharwa mirch ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले हम मिर्च को धुल करके कुछ देर के लिए रख देंगे, जिससे कि उसका पानी सूख जाए। उसके बाद बहुत आराम से मिर्च में हम चाकू से बीच में हल्का सा कट लगा देंगे। और ये देखिए हम मिर्च में किस तरह से कट लगा रहे हैं, बस इसी तरह से हम सभी मिर्च को काट लेंगे। और अब हमने लिए हैं 3 प्याज, 6-7 लहसुन की कलियां, अदरक। और अब हमने लिया है मिक्सी जार, इसमें हम प्याज को मीडियम साइज में काट लेंगे। प्याज काटने के बाद अदरक को भी हम छोटा छोटा काट लेंगे और लहसुन को हमें काटने की ज़रूरत नहीं है, हम इसे ऐसे ही ऐड करेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून सौंफ, 1 टीस्पून जीरा। और अब हमें इसका एकदम फाइन पेस्ट बनाना है। और ये देखिए हमने इसे मिक्सी में पीस कर एकदम फाइन पेस्ट बना लिया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, नमक स्वादानुसार, 2 टीस्पून ऐड करेंगे अमचूर पाउडर। और अगर मिर्च बनाते समय अमचूर पाउडर ना हो तो आप इसमें नींबू का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मिर्च बनने के बाद ही आप नींबू ऐड करें। मसाले को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे मिर्च में भरेंगे। bharwa mirch को हम एकदम सिंपल तरीके से बना रहे हैं और इसमें हम ज़्यादा मसालों का यूज भी नहीं कर रहे हैं, लेकिन यकीन मानिए ये बनने के बाद बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। और मिर्च की sabji जल्दी ख़राब भी नहीं होती है। आप इसे 8 से 10 दिन तक रख कर के आराम से खा सकते हैं। मिर्च हमने सभी भर लिए हैं। अब हम गैस को ऑन कर देंगे और पैन में ऐड करेंगे 1.5 बड़े चम्मच तेल। मीडियम फ्लेम पर तेल को गर्म होने देंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे 2 पिंच हींग। और मिर्च भरने के बाद जो मसाला बच गया था उसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे। मसाले को हमें भूनना नहीं है, बस तेल के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे और फ्लेम को हम लो रखेंगे। मसाले को तेल के साथ मिलाने के बाद इसमें हम ऐड कर देंगे भरे हुए मिर्च। और मिर्च को हम बहुत हल्के हाथों से कलछी से तेल के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि अगर जल्दी जल्दी मिलाएंगे ना तो मसाला मिर्च से बाहर आ जाएगा, इसलिए बहुत आराम आराम मिर्च को मिला लेंगे। और इसे हम ढक कर के 5 मिनट तक पकाएंगे, लेकिन बीच बीच में हम लगातार मिर्च को चलाते रहेंगे। 1 मिनट हो चुका है। अब मिर्च को हम कलछी से चला देंगे, क्योंकि अगर हम बीच बीच में मिर्च को नहीं चलाएंगे तो मिर्च हमारे नीचे से जल जाएंगे। मिर्च को कलछी से चलाने के बाद इसे हम ढक कर के फिर से पकाएंगे। 4 मिनट हो चुके हैं और लीजिए हमारे मिर्च भी अच्छे से पक चुके हैं। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और मिर्च को हमने एकदम लो फ्लेम पर ही पकाया है। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।